तो dy dx of x यह 1 हो जाएगा y को कोम करते हैं क्या y dash और यह हमारा हो जाएगा 1 upon 1 plus y square y dash ठीक तो y dash वाले terms को एक साथ हम करते रहें तो y dash 1 minus 1 upon 1 plus y square ठीक है इस इपल टू क्या हो जाएगा minus 1 हो जाएगा ठीक है तो y dash और यह क्या हो जाएगा 1 plus y square 1 plus y square minus 1 upon 1 plus y square is equal to कितना minus 1 ठीक तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 1 से 1 हमारा कट जा रहा है तो यह y dash की value क्या हो जाएगी minus 1 plus y square upon y square ठीक है यह हो जाएगी y dash की value ठीक है ठीक आप देखिए जो हमें प्रूफ करना है तो उसमें हम LHS term लेंगे LHS is equal to है हमारा y square y dash plus y square plus 1 ठीक और देखिए इसमें हम क्या कर सकते हैं y square into y dash की value रख दे रहे हैं तो यह क्या हो जाएगा minus 1 plus ठीक minus 1 plus minus 1 plus y square upon y square ठीक plus 1 y square plus 1 ठीक यह है हमारा तो आप देखिए यहाँ पर y square से y square हमारा कैंसल हो जाएगा और यह देखे यह बिसिकली पूरे bracket में माइनस था ठीक और यह हमारा माइनस अंदर multiply होकर के हो जाएगा माइनस 1 माइनस y square प्लस y square प्लस 1 ठीक आप यहां से देख रहे हैं माइनस 1 से 1 कट जाएगा माइनस y square से y square कट जाएगा तो overall यह हो जाएगा 0 जो कि किसके equal है RHS के equal है यही हमें prove करना